Jai Hind दोस्तों। दोस्तों 28 नवंबर को होने वाला इंडियन आर्मी का जो रिटन एग्जाम था वो फिर स्थगित हो गया है। जैसा कि मैंने आपको बताया था, इस चीज़ का अंदेशा पहले से ही था, तो ये आगे हो गया है। और देखिए, कुछ ना कुछ तो मजबूरियां <clears throat> आर्मी की भी होंगी और सरकार की भी होंगी, तो हमें ये भी समझना ज़रूरी है कि सरकारी प्रक्रिया वक्त लेती है और ये हमारी किस्मत ख़राब है कि इस जनरेशन को जो है थोड़ा सफ़र करना पड़ रहा है। इससे ज़्यादा मैं आपको तसल्ली क्या दूं दोस्तों। तो पढ़ाई करते रहिए और मेहनत करते रहिए अपनी। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूं कि इस वक्त जो है, जो ये कह रहे हैं पिछली ये भर्ती निरस्त हो जाएगी और इस वाले पेपर में कैंसिल लिखा है और पिछली बार में पोस्टपोन लिखा होता, तो ऐसा कुछ नहीं है। ये जो है एग्जाम की फ्रेश डेट आएगी, बड़ा क्लियरली लिखा हुआ उसके अंदर। तो कहीं पोस्टपोन लिखा है, कैंसिल लिखा है, उसके चक्कर में आप मत पड़िए। उन्होंने बड़ा क्लियरली लिखा हुआ है साइट पे, fresh dates will be intimated later. इसका मतलब ये है कि नई तिथि आपको बाद में बताई जाएगी। तो आप जो है प्लीज़ गलत फहमी मत पड़े, पेपर वेपर कोई निरस्त नहीं हुआ, पेपर ज़रूर होगा, ये मैं आपको बिल्कुल जिम्मेवारी के साथ बता सकता हूँ, पहली चीज़। दूसरा, इस वक्त जो है जितने भी रिक्रूटमेंट डिपार्टमेंट वाले हैं वो सब जो है किस तरीके से आपके डिस्पैच को जल्दी से जल्दी कर पाएंगे, जो भी बच्चे सफल होंगे उसके ऊपर बड़ी जो है तेज़ी से काम कर रहे हैं, चाहे वो आपके डॉक्यूमेंट इंस्पेक्शन हो, चाहे वो आपके जो है बाकी जो भी कार्रवाई होती है। तो रिटर्न एग्जाम जैसे ही होगा, ये रिजल्ट भी आपके जल्दी आएंगे और उसके बाद आपके डिस्पैच की कार्रवाई भी बड़ी जल्दी होगी दोस्तों। ये एक बात मैं आपको जो है काफ़ी जिम्मेवारी के साथ बता सकता हूँ आपको मैं। और जो भी आप लोग मेरे वीडियोस देखते हैं, आपको पता है कि मैं कोई हल्की फुल्की बात ऐसे नहीं करता हूँ और जो भी मैं कहता हूँ आपको जिम्मेवारी के साथ कहता हूँ। तो आप लोग लगे रहिए, बिल्कुल चिंता मत करिए। अगर आप ओवरेज भी हो रहे हैं रिटन एग्जाम के बच्चे, अगर आप इस दौरान ओवरेज भी हो रहे हैं तो भी आपको रिटन एग्जाम देने से कोई नहीं रोक सकता। ये सब रूल पोजीशंस हैं जो मैं आपको क्लैरिफाई कर देता हूं। आप लोग किसी से भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। भर्तियां भी जल्द खोलेंगी, अपनी दौड़ जारी रखिए दोस्तों। और जो है दौड़ का मतलब है पाँच मिनट का टाइम 1600 मीटर और आपके कम से कम 12 बीम, यदि नहीं तो तुरंत कोई अच्छी अकेडमी पकड़े। WDA में आपका स्वागत है, जब भी आप आ सकते हैं ऊपर दिए हुए नंबर पर कॉल करें। Thank you very much, Jai Hind.